हेलो बच्चों, मैं हरीश मठपाल आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने Gyansagar Mathpal चैनल में। बच्चों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं Exercise 10.5 का question 4 and fifth, ninth class NCERT maths। तो 10.5 का क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में हमें फिगर गिवन है जिसमें हमें एक सर्कल दिया है। सर्कल में ABC, एंगल ABC हमें 69 दिया है। तो ABC बनाते हैं हम, A B और C, ये वाला एंगल हमें बच्चों 69 दिया हुआ है। उसके बाद दूसरा हमें एंगल ACB, ACB 31 दिया है। तो देखते हैं ACB, ये भी हमें 31 डिग्री दे रखा है। हमें बच्चों फाइंड करना है एंगल BDC। तो एंगल BDC हमें कैलकुलेट करना है। तो D पॉइंट ले लिया सर्कल पे, तो एंगल BDC ये हमारा बन रहा है जो हमें निकालना है। तो हमें निकालना है क्या बच्चों, एंगल BDC, ये वाला एंगल हमें कैलकुलेट करना है। तो हम सॉल्व करते हैं इसको। बच्चों यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो ट्रायंगल BAC है वो ट्रायंगल लेना है। तो हमने ट्रायंगल ले लिया, ABC बोलो या BAC, तो हमने ट्रायंगल ले लिया बच्चों ABC। इस ट्रायंगल में अगर हम देखें तो हमें तीन एंगल गिवन है, जैसे एक एंगल ये रहा और दूसरा एंगल ये रहा, तो दो एंगल हमें गिवन है। और जब किसी ट्रायंगल में दो एंगल दिए रहते हैं तो बच्चों हम तीसरा एंगल इजीली निकाल लेते हैं। तो इसमें एक एंगल हमें दिया है ABC 69 और बच्चों दूसरा एंगल दिया है ACB 31 और तीसरा एंगल हमारे पास है BAC, ये तीसरा एंगल है। इन तीनों एंगलों का जोड़ 180 डिग्री होगा। किसके अनुसार? ट्रायंगल्स एंगल की प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग। किसी भी ट्रायंगल में अंदर के तीनों एंगलों का जोड़ 180 डिग्री होता है। तो बच्चों ABC हमें 69 दिया है, ये रहा ABC, और ACB भी हमें बच्चों 31 दिया है, तो इसको हटा के हमने 31 लिख दिया। और यहां से बेटा इजीली कैलकुलेशन करके हमने बच्चों BAC की वैल्यू निकाल दी। 69 और 31 को ऐड किया तो 100 आया, और BAC, अब हम क्या करेंगे, BAC यहीं रहेगा और ये जो 100 है ये इधर आके माइनस हो जाएगा। तो 180 में से 100 माइनस करेंगे बच्चों तो 80 डिग्री हमारा BAC निकल के आया। अब यहां पे सर्कल की एक थ्योरम कि BAC और बी डी सी जो हमें निकालना है बच्चों, ये दोनों एंगल बराबर हैं। अब ये कारण हमें समझना है कि ये दोनों एंगल बराबर क्यों हैं, बराबर ये दोनों एंगल बराबर क्यों हैं, ये हमें समझना है। तो अगर हम देखें बी ए सी ये वाला एंगल और बी डी सी ये वाला एंगल, तो बच्चों ये दोनों एंगल इक्वल हैं क्योंकि एक ही सेगमेंट पे, जैसे बी सी है तो बी सी के ऊपर कहीं पे भी आप कोई भी पॉइंट लो और एंगल बनाओ बीसी पे, बीसी से, तो वो एंगल बराबर होगा। तो बीसी से आपने ऊपर की तरफ कहीं पे भी एंगल बनाया, बी से ए पे गए, सी पे आ गए, बी से बच्चों डी पे गए, सी पे आ गए, तो ये दोनों एंगल बराबर होंगे क्योंकि angle in the same segment, जो एक ही सेगमेंट पे जो एंगल बनते हैं, angle, angle in the same segment, एक ही सेगमेंट पे जो एंगल बनते हैं आर इक्वल। तो एक ही सेगमेंट पे बनने वाले एंगल इक्वल होते हैं बच्चों। तो बी ए सी कितना है 80, तो बी डी सी भी इक्वल टू 80 होगा। तो इस तरीके से समझना हमने कि ये अगर 80 है बी ए सी, अगर बी ए सी 80 है तो बच्चों बी डी सी भी 80 होगा। इस तरीके से हमें क्वेश्चन नंबर फोर्थ को सॉल्व करना है। अब हम देखते हैं question number five. Question number five में भी हमें फिगर गिवन है, हमें एक सर्कल दिया है, उस सर्कल पे चार पॉइंट्स हैं, A B C and D are four points on a circle. हमने ए सी और बी डी लिखा हुआ है, A C and B D, A C and B D intersect each other at point E. तो ए सी और बी डी एक दूसरे को ई पॉइंट पर काट रहे हैं और एंगल बी ई सी हमें 130 डिग्री दिया है। बी ई सी ध्यान से देखते हैं हम लोग, बी ई सी ये हमें बच्चों 130 डिग्री दिया है और E C D, E C D ये हमें 20 डिग्री दिया है। अब हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है B A C, angle B A C ये हमें फाइंड करना है। तो हम सॉल्व करते हैं इसको।
अब बच्चों यहाँ पे सबसे पहले बीईडी हमें नजर आ रहा है, देखते हैं ध्यान से। बीईडी, बीईडी एक स्ट्रेट लाइन है, बीईडी एक स्ट्रेट लाइन है, तो इसका मतलब एंगल बी ई सी और सी ई डी, ध्यान से देखना है, इन दोनों का जोड़ बच्चों 180 होगा। क्यों होगा भाई? क्योंकि लीनियर पेयर, एक स्ट्रेट लाइन पे जितने भी एंगल बनते हैं उनका जोड़ 180 होता है। तो अगर हम देखें यहाँ पे बीईसी, बीईसी एंगल और सीईडी दोनों का जोड़ बच्चों 180 डिग्री है। तो ये बीईसी है और बच्चों ये वाला एंगल है सीईडी, इन दोनों का जोड़ होगा 180। अगर एक 30 है तो दूसरा 50 होगा, ठीक है। तो ये निकालते हैं हम लोग यहाँ कैलकुलेशन करके। अब बीईसी हमें बच्चों 130 दिया है, सीईडी हम निकाल रहे हैं, दूसरा एंगल है, तो अब हम इसे कैलकुलेट करेंगे। यहां पे सीईडी यहीं रहेगा और 130 उधर आके बच्चों माइनस हो जाएगा, और ये कैलकुलेट करके हमारा सीईडी 50 डिग्री निकल गया। तो यहां पे सीईडी हमारा कितना निकला बच्चों, 50 डिग्री। तो सीईडी 50 डिग्री निकला। अब हम इसको आगे सॉल्व करते हैं। सीईडी यहां पे 50 डिग्री निकला है। अब बच्चों हमने क्या किया, ट्रायंगल ले लिया, पूरा ट्रायंगल ले लिया सीईडी, सीईडी, और अभी थोड़ी देर पहले हमने एक एंगल निकाला था सीईडी, कितना निकाला था, 50। अब ये जो ट्रायंगल है सीईडी, इसमें तीन एंगल हैं, एक तो है सीईडी, देखो सीईडी है, और दूसरा है बच्चों ईसीडी जो हमें दे रखा है, ईसीडी, और बच्चों इसमें तीसरा एंगल है EDC, EDC, तीनों का जोड़ होगा 180, क्योंकि किसी भी ट्रायंगल्स में triangles angle property, triangles angle property के अकॉर्डिंग तीनों एंगलों का जोड़ 180 डिग्री होता है। सीईडी हमारा 50 निकला, ईसीडी, ईसीडी बच्चों हमें 20 दिया है, और ईडीसी हमें निकालना है, ईडीसी हमें निकालना है। तो हम कैसे निकालेंगे, 50 और 20 को ऐड करेंगे 70, ई डी सी ऐसे ही रहेगा 180 भी ऐसे ही रहेगा। E D C 180 minus seventy ये 70 इधर आके माइनस हो जाएगा बच्चों तो ये निकल गया 110 तो E D C E D C को हम बच्चों बी डी सी भी कह सकते हैं। ई डी सी और बी डी सी दोनों एक ही बात है, आप ग्राफ को ध्यान से देखो बी डी सी और ई डी सी दोनों एक ही एंगल है। अब यहाँ पे हमें यह पता होना चाहिए कि बी ए सी और इक्वल टू बी डी सी दोनों एंगल बराबर हैं 110। क्यों बराबर है भाई? क्योंकि angle in the same segment, एक ही एंगल पे, एक ही सेगमेंट पे, angle in the same segment are equal. बच्चों एक ही सेगमेंट पे जो एंगल होते हैं वो इक्वल होते हैं। जैसे बी ए सी और बी डी सी दोनों एक ही सेगमेंट, बी सी के ऊपर जो सेगमेंट है सर्कल का, बी सी के ऊपर जो पार्ट है वहाँ पे एंगल बन रहा है, बी से ए सी फिर बी से डी सी, दोनों एंगल बराबर होंगे। अभी 130 से हमने ये निकाला 50, क्योंकि दोनों का जोड़ 180 होता है, फिर 50 और 20 70 और फिर 180 में से माइनस करा तो बच्चों ये निकला 110, तो ये 110 है तो ये भी 110 होगा, क्योंकि एक ही सेगमेंट पे जो एंगल बनते हैं वो इक्वल होते हैं। और बच्चों हमें यही एंगल निकालना था, हमें बी ए सी ही निकालना था और वो एंगल हमने निकाल दिया 110। तो इस प्रकार से ये हमारा आंसर हो गया।